गनेश एनर्जी फ्रिक्वेंसी का सिंबल है गर के बाहर रहेगा तो दुष्ट लोग आएंगे तो उस एनर्जी से वो आखरमित हो के अंदर आएंगे आपको एक बात बताओं आप लोगों ने बात सुना होगा किसी किसी से जब आप बात करते हो जगते हो तो आप बोलते हो के तेरा सौस तक मेरे नजदिक नहीं अना चाये जा दूर इसे बोलते हो कभी बोला है के तेरा सौस तक मेरे पास नहीं आप निकल यएंसे क्यों के आपके विचारों की धारा स्वां से भार जा रहे है नज़ाische का अन्जर बोलते हो ना, मेरे बेटे को नजर लग गया। आपको पता नहीं है कि ऐसा कौन सा नजर वाला, जो आपके बेटे पर नजर डाल देगा। उन गर में जाके आया और इधर अपने गर में लड़े शुरू हो गया यानि वो लोग आपका बुराई चाते हैं वो उनके स्वास से वो हवा में निकल के वो बुराई के तरंग आके उपर लग गया तो अपने गर में कुछ बुरा होके ही रहेगा यह स्वास का प्रबाव है तो गनेश क्या करते हैं कि अगर बार दरवाजे पर फोटू हो तो ऐसी बुराई लेके आने वालों की जो तरंगों हैं अपने में खींच के वो बुरा आदमी को निल करते हैं अगर वो अंदर हो तो जब हम बार जाएंगे हमाई पूरी एनरजी ग पूरा शक्ती कमजोर मैसुस करेंगे भाई मेरे को थकान आ रहा है अभी आप कोई देखो तो आप बोलेंगे दूपर मैं तोड़ी देर सो जाओं मेरे को रेष्ट करना ये आपका आदत होगा इसका कारण मात ये फोटू ही है ये फोटू अगर पूजा कमरा में आ जाएं आप भी हाती की तरह बल्वान हो जाओगे नबा लगा रहेगा तो हाती की तरह सक्ती चूसी जाएगी समझ रहे है इसलिए गर के अंदर नहीं होना अगर गली बार है धर्वा खल बताए किसी को अगर गर के बार गली है तो बार गनेश लगा देने से वो गली में जितनी व ये तो अब एक एक बाद देख रहे हैं हम, ये कारण है लेकिन जो बक्ति करेगा, वो ये की करण जिससे सब सुखा जाएगा